मैं Dr.Kahani Bhanawat, department of drawing and painting, government Meera girls college Udaipur से। ये देखिए बच्चों, आज मैंने एक ड्राइंग बनाई है, एक स्केच बनाया है जो कि एक मेल मॉडल का है। इसी तरह की स्केचिंग आपको पेपर फर्स्ट Life Study में बनानी है। वैसे मैंने समय-समय पर आपको पिछले वीडियो में पैर, हाथ, मुंह, नाक, आँख और कान की अलग-अलग एंगल से अलग-अलग मुद्राओं की ड्राइंग्स प्रस्तुत की थी, जिसे आपने अच्छे से देखा होगा और अपने स्केच फाइल में उसे अच्छे से बनाया होगा। उसी के मद्देनज़र आज मैं आपके सामने ये एक मेल मॉडल की ड्राइंग या स्केच प्रस्तुत कर रही हूँ। अब इसे आप देखिए कि ये जो मेल मॉडल है ये एक चेयर पर बैठा हुआ है। अब ये चूँकि एक लाइन ड्राइंग है, सिर्फ एक रेखांकन है, इसमें डिटेल नहीं है और इसमें शेडिंग भी नहीं है, लेकिन इसे देखने से पता चल रहा है कि ये जो, आ, व्यक्ति है वो चेयर पर बैठा हुआ है। इसे चाहे छोटा बच्चा या बड़ा कोई भी देखेगा तो देखते ही एक बार वो कह देगा कि हाँ, ये व्यक्ति चेयर पर बैठा हुआ है। इसलिए हमें ड्राइंग बनाने से पहले इसका ध्यान रखना है कि हम जिसकी भी ड्राइंग कर रहे हैं, जिसका भी हम स्केच कर रहे हैं, वो सामने वाला उसको देखते ही बता दे कि हमने इस चीज़ की ड्राइंग करी है। अब बनाने से पहले हमको कुछ बातों का ध्यान रखना पड़ता है कि कुछ बातों का हम ध्यान रखेंगे कि सबसे पहले तो हमें सिर्फ लाइन ड्राइंग बनानी है, डिटेल्स और शेडिंग हमें बाद में देनी है। अब ये देखिए, ये जो, आ, मेल मॉडल है, इस मॉडल में ऊपर इसने क्या पगड़ी पहन रखी है, क्योंकि हमें दिख रहा है कि इसने पगड़ी लगा, पगड़ी लगा रखी है और सिर्फ इसका मुंह की हमने ये सिर्फ ये एक ड्राइंग बना दी है, तो पता लग गया कि इसका चेहरे का हिस्सा है। अब बाकी हम देखते हैं इसका नीचे ये कंधा आ रहा है, तो कंधे में थोड़ा सा हम नीचे बनाएंगे, हम इसको एकदम से स्ट्रेट नहीं बनाएंगे, हमने एकदम ये सीधा बनाया है, थोड़ा सा नीचे की तरफ बनाया है। अब इसके हाथ देखिए आप, अब हाथ ये आगे की तरफ है और इसका हाथ इस घुटने के पीछे है, क्योंकि घुटना फ्रंट में है, हमें आगे की, क्योंकि हम जिस पोजीशन पे मैं बैठी हूँ और मुझे ये मेल मॉडल दिख रहा है, उसमें ये इसका इधर वाला हाथ नहीं दिख रहा है, हाथ की जगह ये घुटना दिख रहा है, इसलिए घुटना पहले बनाया, बाकी हाथ छिप गया, वो इसका बैक में है।
अब आप नीचे नीचे थोड़ा नीचे अपन चलेंगे तो देखेंगे कि दोनों दोनों जो हाथ हैं वो एक के अंदर एक है। सिर्फ हमको इसकी ये फिंगर्स दिख रही है, तो फिंगर्स हमने बना दिया है, तो हमें पता लग रहा है कि एक ये वाला हाथ है और एक ये ये वाला हाथ है। अब देखिए नीचे, अब और हम नीचे आएंगे तो देखेंगे कि ये जो चेयर है, एक चेयर ये, ये दोनों फ्रंट वाले हैं और फ्रंट पे ये वाली जिस पे इसका ये वाला पैर टिका हुआ है और एक पैर इसका नीचे है और एक पैर चेयर के ऊपर है। अब हम देखेंगे कि जो मैंने ये जो चेयर बनाई है उस चेयर में ये वाला जो पाया है वो आगे है, इसलिए ये बड़ा दिख रहा है। थोड़ा सा ये कुर्सी टेढ़ी है तो ये वाली इसके अकॉर्डिंग ये थोड़ी सी छोटी है और ये वाली जो कुर्सी का पीछे वाला पैर है वो पीछे है, इसलिए थोड़ा सा दूर बनाया है और थोड़ा छोटा भी है और ये थोड़ा सा पीछे है, लेकिन इसकी पूरी हमको इसकी लेंथ नहीं दिख रही है क्योंकि ये वाला हाथ आगे है और इसका ये चेयर का जो पीछे वाला हिस्सा पीछे की तरफ है, इसलिए हमको हाथ दिख रहा है, कुर्सी नहीं दिख रही, कुर्सी पीछे है। तो ये जो मेल मॉडल है वो एकदम फ्रंट से बना है, इसलिए हमको फ्रंट वाला हिस्सा पूरा दिख रहा है। तो हमें ये जिस भी पोजीशन में आप बैठेंगे उस पोजीशन में आप ध्यान रखेंगे कि आपको मॉडल का कौन सा हिस्सा दिख रहा है, कौन सा हिस्सा नहीं दिख रहा है। इसी तरह हम फेस में भी हम यही ध्यान रखेंगे कि हमको पूरी दोनों आंखें दिख रही है या आधा ही दिख रहा है। तो ये सब आपकी बैठने की पोजीशन के ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस जगह बैठे हैं और आपके सामने जो मेल मॉडल जो चेयर पे बैठा हुआ है वो आपको उसका कितना हिस्सा आपको दिख रहा है, कौन-कौन सा हिस्सा दिख रहा है, कौन-कौन सा हिस्सा नहीं दिख रहा है। ये वाली जो लाइन है ये हमारी शीट की आधार लाइन है। अब ये जो इस शीट सबसे आगे हमारा इस, इस मॉडल का पैर है, इसलिए हमने सबसे इसको आगे हमने इसको बनाया है। सेकंड नंबर पे इस कुर्सी का है, थर्ड नंबर पे ये है और फोर्थ नंबर पे ये है। तो सबसे पहले हमको कुर्सी की पोजीशन पे भी ध्यान रखना है क्योंकि मॉडल तो कुर्सी पर ही बैठा हुआ है और हमको ये दिखाना है कि ये जो मेल मॉडल है वो बैठा हुआ है, ये खड़ा नहीं है। तो इसको दिखाने के लिए हमको चेयर का एंगल भी देखना पड़ेगा। अब चेयर, चेयर के चूँकि चार पाए हैं, चारों तो आपको दिखेंगे नहीं, तीन दिखेंगे, चौथा कहीं भी दिख भी जाता है तो थोड़ा छोटा दिखता है। तो पीछे वाले जो पाए हैं वो आगे वाले के अपेक्षाकृत थोड़े पीछे छोटे होंगे और दूर होंगे, टेढ़े होंगे। तो ये सब चीज़ें जब आपने फर्स्ट ईयर में कोई बुक बनाई है, चौक का डिब्बा बनाया है, तो इन सब चीज़ों का आपने ध्यान में रखा है, तो इस तरह की जो स्क्वायर चीज़ें होती है उसको बनाने में आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी।
तो इसको देखने से आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। इस तरह आप घर पे आप प्रैक्टिस करते रहिए और जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतने ही आपका हाथ साफ़ होगा और आप अच्छे से ड्राइंग कर पाएंगे। और ये जो ये चूँकि एक प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है तो आप रोज़ ना डेली अपने स्केच फाइल में कुछ न कुछ कुछ न कुछ ड्राइंग बनाते रहिए। इससे आपके हाथ में इम्प्रूवमेंट आएगा और आपको बनाने में प्रॉब्लम नहीं आएगी।